तो हम सबसे पहले नाप लेना सीखेंगे काफ़ी अच्छा साइज है भाईया तो बहुत खुश हो जाती होंगे हैलो फ्रेंस एक बार फिर से आप सबी का स्वागत है दोस्तो आज किस वीडियो में हम बात करेंगे कुछ ऐसी हिंदी बैप स्रीज के बारे में जिनमें कई सारे इंटिवेंट सीन है यानि कि हमें इन बैप स्रीज में कई सारे गर्मगरम सीन देखने को मिल जाएंगे लेकिन ध्यान रहे इन्हें आप सिर्फ अकेले में ही देखें क्योंकि सब के सामने देखने पर आपकी कुटाई भी हो सकती है तो चलिए बीडियो शुरू करते हैं और जानते हैं इन बैप स्रीज के बारे में जी आपका ओजार कहां हतोडा है हतोडा पाथी पूरा काओं तो बेहन का पकोडा नमबर वन चरम सूख मा देवरानी पेटी जठानी दोस्तों जैसा कि हम सभी जानते हैं कि उल्लू किया है पापुलर स्रीज है चरम सूख के यह तो बहुत सारे एपिसोड को रिलिस किया गया है लेकिन 2022 में इस एपिसोड को आपको जरूर देखना चाहिए इस एपिसोड की स्टोडी आपको बहुत ज़्यदा डिफरेंट लगने वाली है इवन इस एपिसोड में आप जो देखेंगे सायद आपको विश्वास भी ना हो कुछ ऐसे ही कॉंसेप्ट के उपर बनाई गई है एक कंप्लेट वैप स्रीज बैप स्रीज रिलिस की गई है उल्लू ओरिजिनल पर आपके और रोनेक के बीच में क्या चल रहे है इससे प्यार करते हैं और इससे ब्या करना चाते हैं चूतिया बतिया रहे हो सुबह सुबह भान फांक लिए हो क्या तुम इस घर में रहोगी लेकिन हमारा रिष्टा मा बेटी का नहीं रहेगा मैं जठानी तुम देवरानी बोलो मंजूर है दोस्तो ए बैप सरिज इस्पेसली उन्हें बहुत ज़्यादा पसंद आने वाली है जो की रोमैंटिक ट्रामा देखना बहुत ज़्यादा पसंद करते है बैप सरिज की स्टोरी स्थुरू होती है अचानक से ही एक बंगाली फैमिली कालोनी में रहने आती है लेकिन बंगाली भावी बहुत ज़्यादा फैमिली बिहाइबियर रखती है और यही फैमली पिहाइबियर उस कालोने के सभी बॉयस के दिमाग में चड़ जाती है और लास्ट अक ये भावी कौन कौन से बड़े कारनामे करती है ये तो आपको इस बैप सरीज को देखने के बाद ही पता चलने वाली है बैप सरीज रिलीज की गई है उल्लू पर नमबर 3 अनामिका दोस्तो एक कम्प्लेट बैप सरीज इस्पेसली उन्हें बहुत ज़्यादा इंट्रेस्टिंग लगने वाली है जो कि इस्पाई एक्टिविटी और एक्षन बैप सरीज देखना बहुत ज़्यादा पसंद करते हैं बैप सरीज की स्टोरी शुरू होती है अनामिका से जो कि एक्ट्वल में एक इस्पाई है और उसे एक डेडलियस टास्क दिया जाता है और उस टास्क को वा किस तरह से कंप्लेट करती है यही दिखाने की कोशिश की जाएगी इस कंप्लेट बैप सरीज में बैप सरीज रिलिस की गई है एमेक्स प्लेयर पर तो कौन है या कहा है ये तो नहीं मालू लेकिन अपने दिन के नाश शुरू करते है बहुत साल मैंने अपने बीते हुए कल को ढूनने की कोशिश की है इन्हें पता भी यही तुम्हे कुछ याद मी है तुमारे पैस ऐसा कुछ है जिसकी वज़े से गवर्मेंट एजनसी तुम्हें जिन्दा नहीं चोड़ सकती है जिसकी तुम्हें जिसकी है